हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी pregnancy भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। दोस्तों pregnancy एक ऐसा टाइम होता है जिसमें हमें नौ महीने सभी चीज़ें बहुत ही सोच समझ कर खानी पड़ती है अपने बच्चे के लिए, अपने लिए, क्योंकि आप जो भी खाती या पीती है इसका सीधा असर आपके बच्चे पर होता है। तो आज की इस video में हम ऐसी एक चीज़ के बारे में जानने वाले हैं कि क्या pregnancy के टाइम पर चावल खाना सही है, क्या आप इसे डेली खा सकते हैं, खाते वक्त आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और अगर खाए तो कितना खाए। और इस video में हम ये भी जानेंगे कि कब आपको चावल खाना अवॉइड कर देना चाहिए, कब ये आपके और आपके बच्चे के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। तो इन सभी चीज़ों के लिए इस video को पूरा ज़रूर देखिएगा। और अगर आप मेरे channel पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो channel को SCBRIBE ज़रूर करें। यहाँ पर आपको ऐसी हेल्पफुल videos मिलती रहेगी। और ये video देखने के बाद अगर आपको हेल्पफुल लगती है तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों चावल में कार्बोहाइड्रेट होता है जो बहुत ही अच्छा सोर्स होता है एनर्जी का। इसके अलावा इसमें विटामिन बी होता है, विटामिन डी होता है और कैल्शियम भी होता है। तो देखिए आप pregnancy के दौरान चावल खा सकती हैं क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है जो बहुत ही अच्छा सोर्स होता है एनर्जी का। pregnancy टाइम में आपको बहुत थकान होती है, आपका कुछ करने का मन नहीं होता, यहाँ तक कि आपको उठने से भी कमज़ोरी लगती है। तो ऐसे केस में अगर आप चावल खाती है तो आप अच्छा फील करेगी, आपको एनर्जी मिलेगी। इसके अलावा चावल खाना उन लोगों के लिए भी फ़ायदेमंद है जिनको मतली की प्रॉब्लम रहती है। जैसे कि आपको लगता है आपको उल्टी आने वाली है, वॉमिटिंग हो रही है, आपको नोजिया सा लगता है, उनके लिए भी चावल फ़ायदेमंद होता है। चावल खाने की वजह से नींद भी अच्छी आती है। आपने देखा होगा जब भी आप चावल खाती है तो आपको नींद आने लगती है, आपको ऐसी सुस्ती सी लगती है और आपको ऐसा लगता है कि थोड़ी देर के लिए सोया जाए। तो अगर आपको नींद नहीं आती है pregnancy के दौरान, ख़ास तौर पर pregnancy के लास्ट ट्राइमेस्टर में अगर नींद नहीं आती है तो ऐसे केस में भी चावल खाना फ़ायदेमंद होता है। चावल में आयरन और फॉलेट होता है जिसकी वजह से आपको खून की कमी नहीं होगी और फॉलेट आपके बच्चे के विकास के लिए बहुत ही अच्छा होता है। चावल में फाइबर भी अच्छी मात्रा में होता है। तो अगर हम फाइबर की बात करें तो सफ़ेद चावल के मुकाबले ब्राउन राइस जो होती है उसमें फाइबर अच्छी मात्रा में होता है। तो अगर आप अपनी pregnancy की डाइट में ब्राउन राइस भी इंक्लूड करते हैं तो आपको फाइबर अच्छी मात्रा में मिलेगा। आपको कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की प्रॉब्लम pregnancy के दौरान नहीं होगी। अब जानेंगे कि pregnancy के टाइम कब, कितना और कैसे आपको चावल खाना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा अगर आप चावल खाती है तो इससे आपका वजन बढ़ जाएगा और वजन बढ़ने की वजह से आपको डिलीवरी में प्रॉब्लम आ सकती है। pregnancy टाइम में भी कुछ कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ जाते हैं। ज़्यादा वजन बढ़ने की वजह से आपको नींद भी नहीं आती है। अब बात करेंगे कि आपको कितना चावल खाना चाहिए। तो एक हफ्ते में आप दो से तीन बार चावल खा सकती हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, चावल में आर्सेनिक नाम का एक केमिकल पाया जाता है, तो इसलिए भी चावल बहुत ज़्यादा खाना सही नहीं है क्योंकि चावल के थ्रू आपकी बॉडी में आर्सेनिक केमिकल भी जा रहा है। तो जब भी चावल खाएं अच्छे से धोकर और फिर अच्छे से पकाकर खाएं। जिन लेडीज़ को जेस्टेशनल डायबिटीज़ है, शुगर ज़्यादा रहता है, तो ऐसे केसेस में भी आप चावल कम ही खाएं या फिर अवॉइड कर दें। तो चावल जब भी खाएं याद रखें कि अच्छे से पके हुए चाहिए, कच्चे चावल नहीं होने चाहिए, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि कच्चे चावल खाने की वजह से गर्भवती महिला के पेट में दर्द की शिकायत रहती है और कुछ लेडीज़ को ऐसी क्रेविंग्स होती है pregnancy के टाइम पर, उन्हें कच्चा चावल खाने का मन करता है, तो ये बिल्कुल भी गलत बात है। आपको कच्चा चावल बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसमें आर्सेनिक केमिकल होता है जो आपके डायरेक्टली आपके बच्चे को अफेक्ट करता है। और आप कोशिश करें कि आप दिन के टाइम पर ही चावल खाएं। रात के वक्त चावल खाने से भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। अगर आपको pregnancy के टाइम पर सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार या फिर ठंड लग गई है तो ऐसे केसेस में भी आप चावल खाना अवॉइड करें। और अगर सर्दी का टाइम है तो आप चावल में थोड़ा सा हल्दी डालकर खाएं, पीले चावल बनाकर खाएं, यह आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। तो अगर आप भी pregnancy के दौरान चावल खाना पसंद करती है तो आप इन सभी बातों को ध्यान में रखिए और फिर चावल का सेवन करें। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.